दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu राशि वालों हो जाओ तैयार, क्योंकि अब स्वयं धन की देवी मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको 9, 10, 11 और 12 जून यानी कि इन चार दिनों में बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है दोस्तों। जब दोस्तों इन चार दिनों में धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, महालक्ष्मी योग, धन योग, दो राजयोग और अमृत सिद्धि योग बन चुका है। आपको बताना चाहेंगे जिससे कि आपके लिए यह समय बहुत ही अच्छा समय रहेगा। यूं कहें कि इन चार दिनों में माता लक्ष्मी की कृपा से आपके लिए सोने पर सुहागा होने वाला है दोस्तों। समय इतना अच्छा रहेगा, खुशखबरियां इतनी बड़ी होने वाली हैं इन चार दिनों में कि उन खुशखबरियों को सुनकर आपके खुशी के आंसू नहीं रुकेंगे। इतना अच्छा समय है 9, 10, 11 और 12 जून यानी कि इन चार दिनों का। जहां दोस्तों कौन कौन सी बड़ी खुशखबरियां हैं और कौन कौन से क्षेत्र में मिलेंगी, किस प्रकार मिलेंगी और कैसे आप उन खुशखबरियों को प्राप्त कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको वही बताएंगे। ग्रह नक्षत्रों की बदलती चाल के अनुसार किस प्रकार आपके लिए यह समय रहने वाला है और साथ ही साथ इन चार दिनों में आपको किन किन बातों को लेकर कुछ सावधानियां भी बरतनी है, संपूर्ण सटीक rashifal, सटीक जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही खास और बहुत ही लाभकारी वीडियो है आप सभी लोगों के लिए। बिना काटे, बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो देखना। आपके पास समय हो तो ही वीडियो देखना, समय ना हो तो वीडियो मत देखना। और वैसे भी बता दें, यदि आपने यह वीडियो नहीं देखी तो आपको पछताना पड़ेगा। इतना अच्छा वीडियो आपके लिए, बहुत ही ज्ञानवर्धक वीडियो है। तो दोस्तों संपूर्ण सटीक rashifal 9 जून से 12 जून तक का इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। पूरा वीडियो देखना किस प्रकार माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर इन चार दिनों में बन चुकी है। या दोस्तों वीडियो का आगे शुरू करें, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, मां लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट्स बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिख दें, जिससे मां लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त हो सके और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर सदैव बना रहे। तो चलिए दोस्तों समय न गवाते हुए बात करते हैं किस प्रकार रहेगा धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी राशि वालों के लिए 9, 10, 11 और 12 जून यानी कि इन चार दिनों का यह महत्वपूर्ण समय। दोस्तों आपको बता दें कि ये बात तो हम सभी जानते हैं कि jyotish shastra के जरिए हम आने वाले समय के बारे में काफी कुछ जान सकते हैं। इतना ही नहीं, आपको यह भी बता दें कि हर व्यक्ति अपने कर्मों के अनुसार अपना भाग्य तय करता है, अपना भविष्य तय करता है। ज्योतिष शास्त्री भविष्य में आने वाली घटनाओं के बारे में बताते हैं। इसी वजह से कहा जाता है कि व्यक्ति के जीवन में उसके कर्मों का बहुत बड़ा महत्व होता है, क्योंकि कर्म के अनुसार ही उसका भाग्य आगे बढ़ता है, भाग्य का निर्माण होता है। आपको बता दें कि यह बात भी सच है कि ग्रह नक्षत्रों के अनुसार व्यक्ति के जीवन में परिवर्तन होते रहते हैं। कभी काफी कुछ अच्छा होता है तो कभी कुछ बुरा भी होता है। बताया जाता है कि जैसे जैसे ग्रह नक्षत्रों की चाल की स्थिति बदलती है, वैसे वैसे व्यक्ति के जीवन में अच्छे बुरे दिनों का भी सामना करना पड़ता है। कहते हैं कि बदलाव प्रकृति का नियम है, इसको कोई भी नहीं बदल सकता। हर व्यक्ति को समय के अनुसार होने वाले बदलाव का सामना करना ही पड़ता है। आपको बता दें कि अब धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बन चुकी है। आपकी राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न है धन की देवी माता लक्ष्मी, क्योंकि अब आपकी कुंडली में धन योग बन चुका है, धन प्राप्ति योग बन चुका है आपकी कुंडली में, जिससे कि अब समय आपके लिए धन प्राप्ति का समय रहेगा। आपको बता दें माता लक्ष्मी की असीम कृपा दृष्टि आपके ऊपर अब बनी रहेगी। इतना ही नहीं, आपको यह भी बता दें कि आप अपने जीवन में खुद बड़ा परिवर्तन देखने वाले हैं और आपको एहसास होगा कि अब समय की बदलती चाल आपके पक्ष में है। आप खुद महसूस करेंगे। बड़ी बड़ी खुशखबरियां आपको प्राप्त होने वाली हैं। साथ ही साथ जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए विवाह से संबंधित अच्छे प्रस्ताव घर पर आने वाले हैं। विवाह से संबंधित चर्चाएं उनके घर में चलने वाली हैं। बहुत ही शुभ घड़ी आ चुकी है आपकी राशि वालों के लिए। और आपको बता दें, इतना ही नहीं, आपने अपने मतलब कि फ्यूचर से संबंधित जो भी प्लान किए हैं, चाहे वो कैरियर से संबंधित हो या अपने बिजनेस व्यापार से संबंधित हो या अपने विवाह से संबंधित हो या संतान प्राप्ति से संबंधित हो, जो भी आपने विचार किए थे वे अब पूर्ण होने वाले हैं। जल्द से जल्द खुद आप महसूस करेंगे, क्योंकि माता लक्ष्मी की कृपा से अब आपको बड़ी बड़ी सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। माता लक्ष्मी आपके जीवन में आने वाले सभी कठिनाइयों को दूर करेंगी। यूं कहें कि अब अच्छे समय की शुरुआत हो चुकी है, जिसकी वजह से आप तेजी से सफलता प्राप्त करेंगे। बिजनेस व्यापार में तरक्की होगी, नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे आपके लिए। आपको यदि स्थान परिवर्तन से संबंधित कोई योजना बनी है तो उसमें भी सफलता आपको मिलेगी। स्थान परिवर्तन हो जाएगा, आपके मनचाहे स्थान परिवर्तन आपको मिलेगा। नौकरी से संबंधित बहुत बड़ी खुशखबरी के योग है इस समय। इतना ही नहीं, आपको एक बात का यह भी विशेष ध्यान रखना है कि आपको वाहन सावधानी पूर्वक चलाना है। दुर्घटना से संबंधित भी कुछ योग बन सकता है। यदि आप सावधानी पूर्वक चलेंगे तो ऐसा कोई भी कार्य नहीं होगा जो आपको क्षति पहुंचा सके, दुर्घटना होगी ही नहीं। और साथ ही साथ बिजली से संबंधित उपकरणों से भी आपको सावधान रहना होगा और अपने गुस्से पर भी आपको नियंत्रण रखना होगा, अन्यथा इस अच्छे समय का आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। मधुरता रखें अपनी वाणी में, संयम रखें, लाभ आपको मिलना तय है। और साथ ही साथ गुस्से में आकर कोई भी निर्णय आपको नहीं लेना है, वरना आपको हानि का सामना करना पड़ सकता है। और दोस्तों साथ ही साथ बता दें, माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि से आपके जीवन में बहुत से बदलाव अब आएंगे जो आपके लिए लाभदायक साबित होंगे। जो भी आपके अधूरे कार्य थे, रुके हुए, वे अब आपके अल्प प्रयास से पूर्ण हो जाएंगे। और दोस्तों आपको बता दें, आपके घर परिवार में खुशनुमा वातावरण रहने वाला है। जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा, घर परिवार का सहयोग मिलेगा। और यदि आप चाहते हैं कि आपके समस्त कार्य बने, जीवन में खुशियों की कभी कमी ना हो, तो अपने माता पिता, अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद बनाकर आपको अपने ऊपर रखना है। उन्हें किसी प्रकार की ऐसी क्षति ना पहुंचे जिससे उनका दिल दुखे, इस बात का ध्यान रख लेना अगर कामयाबी आपको प्राप्त करनी है जीवन में, बस उनका ही दिल नहीं दुखाना है आपको। वैसे अपनी श्रद्धा सामर्थ्य के अनुसार दान धर्म के कार्य भी नियंत्रण करते रहें।
जिससे कि आपको लाभ मिल सके। और साथ ही साथ आपको बता दें, माता लक्ष्मी की कृपा से अब आपको वह सभी कार्यों में सफलता मिलने वाली है जो कि कई सालों से रुके हुए थे। जीवन में आप बहुत तेजी से आगे बढ़ेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशों से आपके समस्त कार्य सफल होंगे। बड़ी से बड़ी कठिनाइयों का सामना भी आप बहुत ही आसानी से कर लेंगे। जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं, अपने प्यार को हासिल करने में भी उनको सफलता मिलेगी। प्रेम संबंधित मामलों में आने वाली सभी कठिनाइयों को आप पार करेंगे। माता लक्ष्मी की कृपा आपके जीवन में आने वाली सभी प्रकार की बुराइयों का अंत करेगी और अपने जीवन में आप एक नई खुशी का एहसास करेंगे। यूं कहें कि आप अपने जीवन में एक नया उदय होता हुआ देखेंगे। आपके जीवन में एक नया उदय होगा, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी, जीवन साथी का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। वहीं आपको बता दें, अपने जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी आप तरक्की की ओर बढ़ेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशों का फल अब आपको मिलने वाला है। समय के साथ साथ आपके भाग्य में भी परिवर्तन होना तय है। वह परिवर्तन होगा क्योंकि ग्रह नक्षत्रों की बदलती चाल आपके लिए भाग्य उदय का निर्माण कर रही है। आपको बता दें, माता पिता का पूरा सहयोग मिलेगा, घर परिवार में बड़े बुजुर्गों का पूरा सहयोग मिलेगा आपको, आर्थिक स्थिति में सुधार आ जाएगा। वहीं आपको बता दें, आपके जीवन में अचानक से कई बड़े बदलाव आपको देखने के मिलेंगे। वहीं सफलतापूर्वक पूरे होंगे, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। आप नया मकान की खरीदारी कर सकते हैं। प्रॉपर्टी संबंधित भी समय अच्छा रहेगा। संतान प्राप्ति का सुख आपको प्राप्त होने वाला है और साथ ही साथ वाहन सुख भी आपको प्राप्त होगा। परंतु जैसा कि हमने बताया है, वाहन चलाते समय सावधानी रखना आपके लिए अति आवश्यकता है। वाहन नियंत्रण गति में चलाएं, आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी, प्रेम संबंधों में मधुरता आ जाएगी। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे स्वास्थ्य संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आप गलत संगति में हैं, जैसे कि गलत संगति का मतलब मदिरा पान करते हैं, शराब, मीट, मांस आदि खाते हैं, इसका परित्याग कर दें, छुए ना इनको। यदि आप जीवन में कामयाबी चाहते हैं, आप इन चीजों को छोड़कर देखें तो आप अपने जीवन में अलग ही बड़ा बदलाव खुद महसूस करेंगे, क्योंकि गलत संगति का साथ आपको आगे बढ़ने नहीं देती। खुद महसूस करें। यदि आप जीवन में सफलताओं के झंडा गाड़ने चाहते हैं, सफलताएं आपके कदम चूमे, तो गलत संगति का साथ आप छोड़ दें। वैसे स्वास्थ्य से संबंधित यह समय अच्छा रहेगा। जिस प्रकार हमने बताया, गलत संगति में ना पड़े और खान पान पर विशेष ध्यान दें, आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें, नियंत्रण योग प्राणायाम का सहारा लें, आपके स्वास्थ्य के लिए अति उत्तम रहेगा। जय दोस्तों, माता लक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए पक्ष में है। समय का भरपूर लाभ उठाना, समय को अपने हाथ से मत जाने देना, वरना आप पछताओगे। समय बहुत अच्छा है। या दोस्तों, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहे। वीडियो को लाइक करना, ज्यादा शेयर करना, चैनल सब्सक्राइब करना। जय मां लक्ष्मी।